नमस्कार दोस्तों हम सबकी जिन्दगी में कभी न कभी एक गाइड, एक मेंटर बनके कोई इनसान आता है और बस हमें वो रास्ता दिखा कर चला जाता है ऐसी ही मेरी भी जिन्दगी में एक इनसान ऐसी आई जिन्होंने शायद मेरे जिन्दगी को बदल सा दिया तो वैसे तो वो मुझसे 40 साल बड़ी है लेकिन जो connect बना जो soul to soul connection बना जो रूँ से रूँ तक की बाते हुई उसने मुझे कही न कही अंदर से बदल दिया तो actually वो outside guide आपको inner guide से मिलवाने के लिए आता है तो उस outside guide के लिए मैंने कुछ लिखा है कि आज बैठती हूँ तो सोचती हूँ कि किन अच्छे कर्मों का फल है जो आप मुझे मिली आज देखती हूँ जब खुद को आईने में तो पाती हूँ उस हीरे को जो चमक सा गया है शायद देखने लगी हूँ आपकी नजरों से कि मैं न सुन पाती तो क्या होता ऐसा लगता है मानों कानों के जरिये कोई दिल को चू रहा हो और धंड़क मुचा रहा हूँ आज बोलती हूँ तो पाती हूँ खुद को आपकी भाशा बोलते हुए और सुनती हूँ वो खनक जो आज कहीं मुझ में भी है वो ज्छलक जो आज कहीं मुझ में भी है आज खाती हूँ तो चकती हूँ वो रस जो कभी नीरस सा था जो था पर मेरा न था ऐसा लगता है मानों अम्रिच सा घुल गया हूँ आज चलती हूँ जब उन राहों पर जहां चलने से कभी डरती थी मैं तो जानती हूँ कि हार न मानने का नाम ही जीवन है कि चलते रहने का नाम ही जीवन है कि प्रेम करने का नाम ही जीवन है आज लिखती हूँ तो उतारती हूँ वो सब कुछ जो आपसे पाया वो सर्वस्व जो अनुभव पर उतारा और गड़ती हूँ एक छवी कि जब कोई पढ़े तो महसूस हो जैसे कोई प्यारी सी धुन बजा रहा हो जैसे कोई चलना सिखा रहा हो जैसे कोई जीना सिखा रहा हो